Hello friend, welcome to my channel. आज हम स्वास्थ्य से जुड़ी बातों में pregnancy में अंजीर खाना चाहिए या नहीं, इस पर बात करते हैं। pregnancy में ताज़ी और सूखी अंजीर खाना सुरक्षित होता है। अंजीर बहुत पौष्टिक होती है और इनमें खनिज पदार्थ, शुगर, फैट, आयरन और calcium होता है, जो माँ और शिशु दोनों के लिए फ़ायदेमंद होता है। हालांकि अधिक मात्रा में अंजीर खाने से दस्त और दांतों में कीड़े लग सकते हैं, क्योंकि अंजीर में शुगर की अधिक मात्रा होती है। गर्भावस्था के दौरान अंजीर खाना स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। हालांकि आपको इसमें थोड़ा बदलाव करके खाना चाहिए। अधिक मात्रा में अंजीर खाने से ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। pregnancy में महिलाएं एक दिन में एक से तीन अंजीर खा सकती हैं। आप स्नैक के रूप में अंजीर खा सकती हैं। अधिक मात्रा में अंजीर खाने से दस्त, लो ब्लड प्रेशर और लो ब्लड ग्लूकोज लेवल और energy एलर्जी हो सकती है। अंजीर खाने से शरीर में अधिक सोरालेज जाने से फाटोडर्मेटाइटिस हो सकता है। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिख रहा है तो अंजीर खाना बंद कर दें और अपने लिए सही वैरायटी और क्वालिटी का ही अंजीर चुनें। अंजीर में ऐसे गुण होते हैं जो खून की कमी को दूर करते हैं और गर्भावस्था में इसका खतरा ज़्यादा ही रहता है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए अंजीर फ़ायदेमंद मानी जाती है, लेकिन इसका सेवन सही और नियमित मात्रा में ही करना चाहिए। अंजीर एक पौष्टिक ड्राई फ्रूट है और इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है, जो कि गर्भवती महिला के लिए बहुत ज़रूरी होता है। गर्भवती महिलाओं को अपने स्वास्थ्य और शिशु के सही विकास के लिए अपने आहार का बहुत ध्यान रखना होता है। pregnancy में महिलाओं को पोषक तत्वों से युक्त चीज़ें खाने के लिए कहा जाता है, जिसमें अंजीर का नाम भी शामिल है। हालांकि गर्भवती महिलाओं को अपनी डाइट में अंजीर को शामिल करने से पहले इससे जुड़ी ज़रूरी जानकारियाँ ज़रूर ले लेनी चाहिए। गर्भावस्था के समय में महिलाओं को संतुलित आहार के साथ अपना खूब ख्याल रखना चाहिए। pregnancy डाइट में सब्जियां, साबुत अनाज, फलों और सूखे मेवों को शामिल ज़रूर करना चाहिए। इनमें अधिक मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। इसके अलावा ऐसे और भी खाद्य पदार्थ हैं जो प्रेग्नेंट महिला के स्वास्थ्य पर अच्छा या बुरा प्रभाव डाल सकते हैं। इनमें से एक अंजीर भी है। अगर आपको अंजीर खाना पसंद है और आप प्रेग्नेंट हैं तो इसके लिए आपको यह जानना बहुत ज़रूरी है कि pregnancy में अंजीर खाना सही है या नहीं। बात जब अंजीर की आती है तो इसमें मौजूद विटामिन, calcium और फाइबर जैसे पोषक तत्व की वजह से इसे गर्भावस्था के दौरान खाया जा सकता है। खासकर इसमें मौजूद फाइबर गर्भवतियों में होने वाली कब्ज की समस्या को दूर करने में मदद कर सकता है। लेकिन अगर आपको इस फल से किसी तरह की एलर्जी है तो इसे खाने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।
अंजीर में विटामिन सी पाया जाता है। यह विटामिन भ्रूण के विकास में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। गर्भावस्था में अंजीर का सेवन कब्ज से राहत देने में सहायक साबित हो सकता है, क्योंकि इसमें फाइबर की काफ़ी मात्रा होती है। ऐसे में आप कब्ज की परेशानी से निजात पाने के लिए अंजीर को आहार में शामिल कर सकते हैं। साथ ही शरीर में खून की कमी यानी anemia को दूर करने के लिए आयरन की ज़रूरत होती है और अंजीर में आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। गर्भावस्था में anemia से बचने के लिए अंजीर का सेवन किया जा सकता है। इसके अलावा अंजीर में विटामिन सी की भरपूर होता है, जो शरीर में आयरन के अवशोषण को बढ़ाने का काम करता है और calcium भ्रूण के हड्डियों और दांतों के विकास के लिए ज़रूरी है। ऐसे में आप अंजीर को अपने आहार में शामिल कर सकती हैं, क्योंकि अंजीर calcium से समृद्ध होता है। इसके साथ ही गर्भावस्था के दौरान और प्रसव के बाद महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डी संबंधी रोग का खतरा बढ़ सकता है। ऐसे में calcium से भरपूर अंजीर आपको इस बीमारी के खतरे से बचा सकता है। और गर्भवती होने के बाद महिलाओं को गर्भावधि मधुमेह हो सकता है। ऐसे में लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फलों का सेवन करना चाहिए। ऐसे ही फलों में अंजीर भी शामिल है। यह शरीर के ब्लड शुगर लेवल को एकदम से नहीं बढ़ाता, बल्कि इसके सेवन से ग्लूकोज धीरे धीरे बढ़ता है। अंजीर गर्म तासीर के होते हैं, इसलिए इसका सेवन तय मात्रा से अधिक नहीं किया जाना चाहिए। सामान्य रूप से रोज़ाना तीन से अधिक अंजीर खाने की सलाह दी नहीं दी जाती है। अपनी pregnancy और अपने स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए ही इसका सेवन करना चाहिए। अंजीर काफ़ी पौष्टिक फल है। वैसे तो इसे खाने से कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन गर्भावस्था के दौरान इसका अत्यधिक सेवन कई शारीरिक परेशानियों का कारण बन सकता है। इसके अधिक सेवन से दस्त के साथ ही पेट में ऐंठन और दर्द की समस्या भी हो सकती है। अंजीर में पोटेशियम भी ज़्यादा होता है, इसलिए आपको शरीर में अत्यधिक पोटेशियम हो सकता है। साथ ही अंजीर के ज़्यादा सेवन से माइग्रेन भी हो सकता है। pregnancy में अंजीर खाने के लाभ शरीर को तभी होते हैं जब इसका सेवन संतुलित मात्रा में किया जाए। वैसे इसकी सटीक मात्रा स्पष्ट नहीं है, लेकिन गर्भवती कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने के लिए रोज़ाना दो बार अंजीर के चार से पाँच फल खाने की सलाह दी जाती है। अंजीर गर्भवतियों के लिए अच्छा होता है, फिर चाहे वह भीगा हुआ अंजीर हो या सूखा अंजीर। इसी आधार पर कहा जा सकता है कि संयमित मात्रा में अंजीर का जूस भी गर्भवतियों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। तो फ्रेंड, इस तरह से अंजीर न केवल खाने में स्वादिष्ट होता है, बल्कि गर्भावस्था के कुछ बुरे प्रभावों का मुकाबला करने में मदद करता है। लेकिन ध्यान इस बात का रखना है कि किसी भी चीज़ का बहुत अधिक सेवन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है और अंजीर इससे अलग नहीं है।
अंजीर को स्वास्थ्यप्रद फलों में से एक माना जाता है, जो पोषक तत्वों से भरपूर और गर्भवती महिलाओं के लिए अत्यधिक अनुशंसित है। इसके अलावा यह आपको अपनी गर्भावस्था की पहली तिमाही के शुरुआती लक्षण चरणों में मॉर्निंग सिकनेस के से निपटने में मदद करता है। यह गर्भावस्था के दौरान शरीर की पोषण संबंधी आवश्यकता को भी पूरा करता है। तो फ्रेंड, इस तरह से स्वास्थ्य से जुड़ी इतनी ही बातें और बातें हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके।